Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 24 मार्च का करंट अफेयर देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर देखेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार के विजेता कौन बने हैं? शेख मुजीबुर रहमान, ये बांग्लादेश के पहले राष्ट्रपति थे। और 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है ओमान के पूर्व सुल्तान काबूस बिन सैद अल सैद को। 2020 में इनका निधन हो गया था। सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में बेस्ट फिल्म का पुरस्कार किसने जीता है? छिछोरे फिल्म ने। वहीं सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया कंगना रनौत को। इस तरह से बहुत सारे पुरस्कार प्रदान किए गए हैं। पिछले वीडियो में मैंने अच्छे से कवर किया था, तो जो लोग उस वीडियो को नहीं देखें जरूर देखिएगा। हाल ही में किस राज्य के किसानों ने फ्रेश फ्रूट केक मूवमेंट शुरू किया है? महाराष्ट्र के किसानों ने। 21 मार्च 2021 को किस विषय के साथ विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस मनाया गया? 2021 का विषय है विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस का वी डिसाइड। 22 मार्च 2021 को किस विषय के साथ विश्व जल दिवस मनाया गया? विश्व जल दिवस 2021 का थीम है वैल्यूइंग वाटर। रक्षा मामलों की वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट के अध्ययन के मुताबिक ताकत के मामले में किस देश की सेना पहले स्थान पर है? चीन पहले स्थान पर है, भारत चौथे स्थान पर है। भारत के पैरा निशानेबाज सिंहराज अधाना ने अल ऐन, अल ऐन यूनाइटेड अरब अमीरात में है, तो यहाँ पर चल रहे पैरा निशानेबाजी विश्व कप 2021 में कौन सा पदक जीता? स्वर्ण पदक। 24वें federation cup senior athletics championship 2021 में महिलाओं के डिस्कस थ्रो में किसने 9 साल पुराना राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़ दिया है? कमलप्रीत कौर ने, यह पंजाब की हैं। बर्मिंघम में संपन्न All England Open badminton championship 2021 में पुरुष एकल वर्ग का खिताब किसने जीता? ली जी जिया ने पुरुष एकल वर्ग का खिताब जीत लिया है, ये मलेशिया के हैं। वहीं महिला एकल वर्ग का खिताब जीती हैं नोजोमी ओकुहारा, ये जापान की हैं। जल जीवन हरियाली विषय के साथ 22 मार्च 2021 को किस राज्य ने अपना 109वां स्थापना दिवस मनाया? बिहार ने। 22 मार्च 2021 को किसने जल शक्ति अभियान कैच द रेन अभियान की शुरुआत की? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, हाल ही में सागर सरहदी का 88 साल की उम्र में निधन हो गया, उनका संबंध किस क्षेत्र से था? सागर सरहदी, इनका संबंध सिनेमा से था। ये बहुत ही प्रसिद्ध पटकथा लेखक, निर्देशक, निर्माता और संवाद लेखक थे फिल्मों के सागर सरहदी। इनका हाल ही में 88 साल की उम्र में मुंबई में निधन हो गया। ठीक है, तो सिनेमा से इनका संबंध था। और सागर सरहदी का असली नाम था गंगा सागर तलवार।
उन्होंने दीवाना, चांदनी, सिलसिला, कहो ना प्यार है जैसी फिल्मों के संवाद लिखे। संवाद मतलब डायलॉग। और उन्होंने कभी-कभी और नूरी जैसी फिल्मों का लेखन तथा बाजार फिल्म का निर्देशन भी किया था। निर्देशन यानी डायरेक्शन। चलिए अगला क्वेश्चन है, T twenty tournament road safety world series 2020-21 का खिताब किसने जीता है? तो ये प्रोफेशनल टूर्नामेंट नहीं था, बल्कि रोड सेफ्टी के प्रति जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से इस टूर्नामेंट का आयोजन किया गया था। तो इस टूर्नामेंट का खिताब जीत लिया है इंडिया लीजेंड्स ने। किसको हराकर? श्रीलंका लीजेंड्स को हराकर। ठीक है, 7 टीमों ने इस सीरीज में हिस्सा लिया था, तो विजेता बना है इंडिया लीजेंड्स। और इंडिया लीजेंड्स के कप्तान कौन थे? सचिन तेंदुलकर। और इस टूर्नामेंट का फाइनल का आयोजन कहाँ पर किया गया? छत्तीसगढ़ के राजधानी रायपुर में, रायपुर के वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय स्टेडियम में इस टूर्नामेंट का फाइनल आयोजित किया गया था। तो 7 टीमों ने हिस्सा लिया। इसमें प्लेयर ऑफ द मैच चुने गए Yusuf Pathan, player of the series चुने गए तिलक रत्न दिलशान। ये श्रीलंका लीजेंड्स के खिलाड़ी हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, 23 मार्च 2021 को किस विषय के साथ विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया? तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है हर साल 23 मार्च को। 2021 का थीम निर्धारित किया गया है the ocean our climate and weather. 2021 का ये थीम है। बता दें कि विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना हुई थी 23 मार्च 1950 ईस्वी को। ठीक है, तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन के स्थापना जिस दिन हुई थी उसी अवसर पर हर साल 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। ठीक है, अभी आपने नाम सुना है विश्व मौसम विज्ञान संगठन का, बताइए उसका मुख्यालय कहाँ पर है? उसका मुख्यालय जिनेवा में है। ठीक है, 23 मार्च को एक और दिवस मनाया जाता है, शहीद दिवस मनाया जाता है, जिसे हम सर्वोदय दिवस भी बोलते हैं। तो भगत सिंह, सुखदेव थापर, शिवराम राजगुरु ये भारत के स्वतंत्रता सेनानी थे। तो इन तीनों को फांसी दे दी गई थी 23 मार्च 1931 को, इसीलिए 23 मार्च को शहीद दिवस मनाया जाता है। भारत में एक साल में दो बार शहीद दिवस मनाया जाता है, एक 23 मार्च को मनाया जाता है और एक 30 जनवरी को भी मनाया जाता है, क्योंकि 30 जनवरी को महात्मा गांधी की हत्या की गई थी, इसलिए 30 जनवरी को भी हर साल शहीद दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, ग्लेशियरों की मोटाई और घनत्व का पता लगाने के लिए किस देश ने हाल ही में हिमालय के ग्लेशियरों का हवाई रडार सर्वेक्षण करने की घोषणा की है? तो हाल ही में भारत सरकार ने हिमालय के ग्लेशियरों का हवाई रडार सर्वेक्षण करने की घोषणा की है। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है।
तो बता दें कि देश की लगभग 33% तापीय बिजली और 52% जल विद्युत हिमालय से निकलने वाली नदियों के पानी पर निर्भर है और इन नदियों में ग्लेशियर से ही अधिकतर पानी आता है। आप सभी लोगों को पता होगा कि फरवरी 2021 में उत्तराखंड में एक ग्लेशियर फट गया था, जिसके कारण जो है भारी तबाही आई हुई थी। तो इसी कारण से भारत सरकार ने फैसला लिया है कि हिमालय के जो भी ग्लेशियर क्षेत्र हैं उनका हवाई रडार सर्वेक्षण किया जाएगा। ठीक है, तो इस हवाई रडार सर्वेक्षण द्वारा हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति बेसिन, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र उपघाटियों का अध्ययन किया जाएगा। नेक्स्ट, भारत के सौरभ चौधरी और मनु भाकर ने आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप 2021 में 10 metre air pistol mixed team event में कौन सा मेडल जीता है? तो सौरभ चौधरी जो कि उत्तर प्रदेश से बिलोंग करते हैं और मनु भाकर ये हरियाणा से बिलोंग करती हैं, इन दोनों की जोड़ी ने 10 मीटर एयर पिस्टल के मिक्स्ड यानी मिश्रित टीम इवेंट में स्वर्ण पदक जीता यानी gold medal. Option A right answer है। आईएसएसएफ शूटिंग वर्ल्ड कप का आयोजन कहां पर किया जा रहा है? इसका आयोजन किया जा रहा है नई दिल्ली में। नई दिल्ली के doctor Karni Singh shooting range में इसका आयोजन 18 मार्च से शुरू हुआ, 29 मार्च तक इसका आयोजन किया जाएगा और अभी तक भारत ने इसमें 5 स्वर्ण पदक जीत लिए हैं। ठीक है, इसके पहले मैंने आप सभी को बताया था कि यशस्विनी सिंह देसवाल ने 10 मीटर एयर पिस्टल के व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था, उसे याद रखिएगा। वहीं मनु भाकर ने भी व्यक्तिगत श्रेणी में 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में रजत पदक जीता था इन्होंने, यानी सिल्वर मेडल। और सौरभ चौधरी मनु भाकर की जोड़ी ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। और सौरभ चौधरी मनु भाकर की जोड़ी ने किसको हराया? तो फाइनल में ईरान के गोलनोश सोबाहतोलाही और जावेद फोरोगी की जोड़ी को हराकर स्वर्ण पदक जीता है। यहाँ पे हम आईएसएसएफ की बात करें तो इसका फुल फॉर्म होता है international shooting sport federation. Shooting के लिए अंतर्राष्ट्रीय संस्था है। इसकी स्थापना 1907 में की गई थी। मुख्यालय म्यूनिख, म्यूनिख में है जो कि जर्मनी में है। प्रेसिडेंट है वर्तमान में व्लादिमीर लिसिन। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस प्रख्यात शास्त्रीय नृत्य के नृत्यांगना लक्ष्मी प्रिया महापात्र का 86 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो लक्ष्मी प्रिया महापात्र का 86 साल की उम्र में निधन हो गया। ये प्रख्यात ओडिसी शास्त्रीय नृत्य की नृत्यांगना थी। ऑप्शन सी राइट आंसर है। ठीक है, तो लक्ष्मी प्रिया महापात्र कहाँ की थी? ओडिशा की थी। इनका निधन हो गया है।
इनसे रिलेटेड कुछ बातें हैं जो ध्यान में रखनी चाहिए, जैसे कि लक्ष्मी प्रिया महापात्र जो हैं ये ओडिसी और गोटीपुआ नृत्य कलाओं में निपुण केलुचरण महापात्र की पत्नी थी। तो इनके जो पति थे ये भी ओडिसी और गोटीपुआ के बहुत ही प्रसिद्ध नर्तक थे। लक्ष्मी प्रिया महापात्र के जो बेटे हैं रतिकांत महापात्र और इनकी बहू जो हैं सुजाता महापात्र, ये दोनों ही ओडिसी शास्त्रीय नृत्य के प्रसिद्ध कलाकार हैं। तो कई बार इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है किसी व्यक्ति का नाम देकर कि इनका संबंध किस क्षेत्र से है या फिर किस शास्त्रीय नृत्य से है, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। हाल ही में किस राज्य की सरकार ने राज्य के सरकारी कर्मचारियों की सेवानिवृत्ति आयु अंठावन साल से बढ़ाकर इकसठ साल कर दिया है? तो ये कदम उठाया है तेलंगाना की सरकार ने। राज्य में जो भी सरकारी कर्मचारी हैं उनका जो रिटायरमेंट एज था अंठावन साल, इसे बढ़ाकर कर दिया गया है इकसठ साल। इसके अलावा तेलंगाना की सरकार ने वहाँ के कर्मचारियों और शिक्षकों के वेतन में 30% वृद्धि की घोषणा भी की है। सरकारी कर्मचारी और जो भी शिक्षक हैं उनके वेतन में 30% की वृद्धि की घोषणा की गई है। साथ साथ में 15% अतिरिक्त पेंशन जिन बुजुर्गों को दिया जाता था उनकी ऊपरी सीमा, आयु सीमा 75 साल थी, तो ये ऊपरी आयु सीमा जो है घटाकर 70 साल कर दिया गया है। यानी अब 70 साल के भी बुजुर्ग 15% अतिरिक्त पेंशन का लाभ ले सकते हैं। अब हम जानते हैं तेलंगाना के बारे में। तेलंगाना की सीमा भारत के चार राज्यों से लगती है, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और कर्नाटक। इसका गठन हुआ था आंध्र प्रदेश से अलग करके 2 जून 2014 को। जिलों की संख्या 33 है। हैदराबाद राजधानी है। मुख्यमंत्री हैं के चंद्रशेखर राव। राज्यपाल हैं तमिलिसाई सुंदरराजन। हेमा कोहली यहाँ के मुख्य न्यायाधीश हैं। यहाँ का हाई कोर्ट हैदराबाद में है। लोकसभा सीट 17, राज्यसभा सीट 7, विधानसभा सीट 119। विधान परिषद भी है जिसके सीट की संख्या 40 है। राजकीय पशु हिरन, राजकीय पक्षी नीलकंठ, राजकीय वृक्ष जम्मी चेट्टू, राजकीय फूल तंगीडी पुवु, पेरिनी शिवा टंडवम या पेरिनी थंडावम यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। महावीर हरिणा वनस्थली नेशनल पार्क तथा Mrugavani national park. Amrabad tiger reserve, Kawal tiger reserve सभी तेलंगाना में है। नागार्जुन सागर बांध, कोयल सागर बांध कृष्णा नदी पर, निजाम सागर बांध मंजीरा नदी, मनेर बांध मनेर नदी, श्रीपद सागर बांध गोदावरी नदी पर है। 23 मार्च 2021 से दो दिवसीय भारत और पाकिस्तान के बीच अस्थायी सिंधु आयोग की बैठक कहाँ शुरू हुई है?
तो इस बैठक का आयोजन किया जा रहा है नई दिल्ली में। ऑप्शन डी राइट आंसर है। तो ढाई साल बाद इस बैठक का आयोजन किया जा रहा है। वैसे अनिवार्य रूप से हर साल इस बैठक का आयोजन किया जाना चाहिए, लेकिन पुलवामा हमला हो गया था और भारत पाकिस्तान के बीच में काफ़ी तनाव चल रहा था इसको लेकर, साथ साथ में बीच बीच में कोरोना महामारी भी आ गया, इसलिए ढाई साल बाद इस बैठक का आयोजन किया जा रहा है। तो 23 से 24 मार्च 2021 को इसका आयोजन कहाँ पर किया जा रहा है? नई दिल्ली में। और इस बैठक में भाग लेने के लिए पाकिस्तान के सात सदस्यीय दल जो है भारत की यात्रा पर हैं। इस बैठक का आयोजन क्यों किया जाता है? सिंधु नदी और इसके सहायक नदियों के जल बंटवारे को लेकर इस बैठक का आयोजन किया जाता है। सिंधु नदी जो है तिब्बत के पठार से निकलती है और भारत पाकिस्तान होते हुए अरब सागर में जाकर गिर जाती है। अब हम जानते हैं इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व और पाकिस्तान का प्रतिनिधित्व कौन कर रहे हैं। तो भारतीय पक्ष का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं सिंधु जल आयुक्त प्रदीप कुमार सक्सेना और पाकिस्तानी पक्ष का नेतृत्व कर रहे हैं वहाँ के सिंधु जल आयुक्त सैयद मोहम्मद मेहर अली शाह। अस्थायी सिंधु आयोग की इस तरह की बैठक पिछली बार अगस्त 2018 में की गई थी। कहाँ पर? पाकिस्तान के लाहौर में। अस्थायी सिंधु आयोग की स्थापना 1960 की सिंधु जल संधि के तहत की गई थी। 19 सितंबर 1960 को तत्कालीन भारतीय प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तानी राष्ट्रपति अयूब खान ने कराची में सिंधु जल संधि पर हस्ताक्षर किए थे। कब? 1960 में, इसे याद रखिए। भारत के दिव्यांश सिंह पवार और इलावेनिल वलारिवन ने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप में 10 मीटर एयर राइफल मिक्स्ड यानी मिश्रित टीम इवेंट में कौन सा पदक जीता है? तो इन दोनों की जोड़ी ने आईएसएसएफ वर्ल्ड कप जिसका आयोजन नई दिल्ली में किया जा रहा है, तो इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है यानी गोल्ड मेडल। किस स्पर्धा में? 10 मीटर एयर राइफल मिश्रित टीम इवेंट में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। दिव्यांश सिंह पवार जो हैं ये राजस्थान से बिलोंग करते हैं और इलावेनिल वलारिवन जो हैं ये तमिलनाडु से बिलोंग करती हैं। ठीक है। अच्छा, इन्होंने फाइनल में किसको हराया? तो इन दोनों की जोड़ी ने फाइनल में हंगरी के इस्तवान पेनी और एडजर डेंस की जोड़ी को हराकर स्वर्ण पदक जीता। किस राज्य की सरकार ने हाल ही में महिला योद्धाओं के नाम पर तीन पीएसी महिला बटालियन स्थापित करने की घोषणा की है? तो उत्तर प्रदेश की सरकार ने ये घोषणा की है कि महिला योद्धाओं के नाम पर तीन पीएसी महिला बटालियन स्थापित किया जाएगा। यहाँ पे पीएसी का मतलब है प्रांतीय सशस्त्र कांस्टेबुलरी।
तो पीएसी बटालियन का नाम जो है स्वतंत्रता सेनानी रानी अवंतीबाई लोधी, उदय देवी और झलकारी बाई के नाम पर रखा जाएगा। और इन तीन महिला बटालियन को उत्तर प्रदेश के बदायूं, गोरखपुर और लखनऊ में स्थापित किया जाएगा। अब जानते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। आठ राज्यों से इसकी सीमा लगती है। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। दिल्ली एक केंद्र शासित प्रदेश है, उससे भी उत्तर प्रदेश की सीमा लगती है। उत्तर प्रदेश का गठन हुआ था 24 जनवरी 1950 को। जिलों की संख्या 75 है। राजधानी लखनऊ। मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ, राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल। इनके पास मध्य प्रदेश के भी राज्यपाल का अतिरिक्त प्रभार है। मुख्य न्यायाधीश हैं गोविंद माथुर। लोकसभा सीट 80, राज्यसभा सीट 31, विधानसभा सीट 403, विधान परिषद सीट की संख्या 100 है। राजकीय पशु बारहसिंगा, राजकीय पक्षी सारस, राजकीय पेड़ अशोक, राजकीय फूल पलाश और राजकीय फल आम और राजकीय मिठाई जलेबी। रासलीला, झूला, कजरी, जद्दा, चाचरी, नौटंकी, जयता यहाँ के प्रसिद्ध लोक नृत्य हैं। दुधवा नेशनल पार्क, ये टाइगर रिजर्व भी है, उत्तर प्रदेश में है। अमानगढ़ टाइगर रिजर्व तथा पीलीभीत टाइगर रिजर्व। चंद्रप्रभा वन्यजीव अभयारण्य, हस्तिनापुर वन्यजीव अभयारण्य तथा रानीपुर अभयारण्य सभी यूपी में है। रिहंद डैम गोविंद वल्लभ पंत सागर पर, माता टीला डैम बेतवा नदी पर है। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी मानव कान का भाग नहीं है? तो इसका राइट आंसर था ऑप्शन सी उर्वस्थि। बाकी स्थूणक, रकाब, ककुद ये सारे के सारे मानव कान के भाग हैं। दूसरा क्वेश्चन था, शरीर की सबसे प्रबल अस्थि कौन सी है? तो जबड़े की हड्डी जो होती है ये मानव शरीर की सबसे मजबूत हड्डी होती है। अब चलिए आज का पहला क्विज है। डैश एक प्रयोगशाला तकनीक है जिसका उपयोग जैविक साक्ष्य और आपराधिक जांचों में संदिग्ध के बीच एक कड़ी स्थापित करने के लिए किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, एक सामान्य मानव शुक्राणु में ऑटोसोम की संख्या कितनी होती है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।